नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका मुंबई महानगर में और मैं हूं आपके साथ दीक्षा जलोदिया। भारत जोड़ो यात्रा की तर्ज पर congress नेता rahul gandhi अब मणिपुर से मुंबई तक भारत न्याय यात्रा निकालेंगे। यह यात्रा 14 जनवरी से शुरू होगी और 20 मार्च तक चलेगी। इस यात्रा की घोषणा congress पार्टी के महासचिव के सी वेणुगोपाल ने बुधवार को की। वेणुगोपाल ने बुधवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, 21 दिसंबर को congress कार्यकारी समिति ने सर्वसम्मति से राय दी थी कि rahul gandhi को पूरब से पश्चिम तक यात्रा निकालनी चाहिए। rahul gandhi ने भी congress कार्य समिति की राय मान ली और वह यात्रा निकालने के लिए सहमत हैं। अखिल भारतीय congress समिति ने 14 जनवरी से 20 मार्च तक मणिपुर से मुंबई तक भारत न्याय यात्रा निकालने का फैसला किया है। पैंसठ दिन की यात्रा में rahul gandhi 6200 किलोमीटर दूरी तय करेंगे। यह यात्रा 14 राज्यों के पिचासी जिलों से होकर गुजरेगी। इस यात्रा में rahul gandhi मणिपुर, मेघालय, नागालैंड, असम, पश्चिम बंगाल, बिहार, झारखंड, ओडिशा, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र जाएंगे। congress महासचिव ने कहा कि rahul gandhi इस दौरान युवाओं, महिलाओं और हाशिए के लोगों से बात करेंगे। rahul gandhi ने भारत जोड़ो यात्रा पैदल चलकर पूरी की थी, लेकिन भारत न्याय यात्रा बस पर सवार होकर करेंगे। वेणुगोपाल ने कहा कि बस से ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचने में मदद मिलेगी। इस यात्रा में राहुल पैदल भी चलेंगे, लेकिन लंबी दूरी बस से तय करेंगे। तो ये था पूरा rahul gandhi का शेड्यूल जो कि वो मार्च तक चलेगा। उन्होंने भारत न्याय यात्रा निकालने की तैयारी कर ली है, वो जल्द ही भारत न्याय यात्रा निकालेंगे। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए मुंबई महानगर। नमस्कार।